हेलो बच्चों, तो आपको मैंने दिया था एक कन्वर्जन, आप सभी ने कर लिया होगा। जिन बच्चों का कन्वर्जन कंप्लीट नहीं हुआ था, आइए हम लोग वन बाय वन स्टेप पर सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले इसमें क्या करना है, आपने देखा जो फर्स्ट स्टेप था ये था हैलोजिनेशन ऑफ एल्केन। तो हैलोजिनेशन ऑफ एल्केन में देखो बच्चों क्या होता है, जब हम मेथेन को रिएक्ट कराते हैं, इसको मैं ऐसे लिखता हूँ सी एच थ्री एच मेथेन को, तो ये फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन होता है जिसमें आपका क्लोरीन क्या करेगा, एच न्यू के प्रेजेंस में एक हाइड्रोजन को सब्सटीट्यूट करके बना देगा C H three C L. ये हमारा मेथाइल क्लोराइड बनता है फर्स्ट स्टेप में। जब फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हमने इसमें क्या डाला था, सोडियम इन ड्राई ईथर। तो देखिए जो सोडियम इन ड्राई ईथर है, आप लोग इस रिएजेंट को पहचानिए, ये रिएजेंट है वुर्ट्ज़ रिएक्शन का, है ना। वुर्ट्ज़ रिएक्शन हमारे चैनल पे पड़ा हुआ है, आप लोग जाइएगा देख लीजिएगा। वुर्ट्ज़ रिएक्शन में क्या होता है कि जो दो एल्किल हैलाइड हैं वो डायमराइज कर जाते हैं और डायमराइज करके बनाएगा C H three C H three ethane. हमारा नेक्स्ट स्टेप में क्या बन जाएगा, इथेन बन जाएगा। तो जो आपका ये वाई था, वाई जो बना दिस इज इथेन, जो एक्स बना था वो एक्स क्या था हमारा, ये था मेथाइल क्लोराइड। अब क्या करना है, इस मीथेन जो हमारा बन गया इथेन, इसमें फिर से क्लोरिनेशन करना है भैया। तो जब फर्दर क्लोरिनेशन करिएगा, आप C L two H new डालिएगा तो फिर से एक हाइड्रोजन सब्सटीट्यूट होगा और ये बना लेगा C H three C H two C L. ये आपका बनेगा ethyl chloride and this structure is known as Z. ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, जेड बोलते हैं। अब जेड में हमने क्या डाला है, एल्कोहलिक केवच। अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे हम लोगों ने एल्कोहलिक केवच डाला है। और आपको मैं बता दूं कि ये जो एल्कोहलिक केवच है स्ट्रॉन्ग बेस होता है और स्ट्रॉन्ग बेस का जो काम होता है वो एलिमिनेशन करता है। एल्किल हैलाइड के इस पोजीशन से जो ये वाला कार्बन है यहाँ का एक एच निकालेगा। तो अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं, आप जरा समझने के लिए मैं आपको लिख रहा हूँ, ये मैं इसको ऐसे लिख दूं सी एच टू, ये एच यहाँ लगा दूं, तो होगा क्या, जो एल्कोहलिक केवच का ओ एच माइनस है वो ओ एच माइनस यहाँ से इस एच को निकालेगा और ये सी एल यहाँ से निकल के बाहर हो जाएगा। तो अपन लोग को मिलेगा C H two double bond C H two. ये हमारा बन गया ethene by the E two elimination. इस मैकेनिज्म का नाम होता है ई टू एलिमिनेशन। देखो प्रोडक्ट बन गया। अब इस पर हमने क्या डाला है, bromine in C C L four. तो जो bromine in C C L four डाले हो, ये ब्रोमीन क्या करता है, सी सी एल फोर के प्रेजेंस में डाई हेलो कंपाउंड बनाता है वन टू डाईब्रोमो इथेन। ये हमारा प्रोडक्ट बनेगा थ्रू इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब देखिए जो ये प्रोडक्ट बनेगा हमारा, उसके बाद इसमें डाले थे अपने दो रिएजेंट। टू टाइम्स एलिमिनेशन करने के लिए हमने एक रिएजेंट डाला था जिसका नाम है, आपने नाम यहाँ पे देखा होगा, एक स्टेप पहला होता है एल्कोहलिक केवेज से, एल्कोहलिक केवेज ये पहले क्या करेगा, यहाँ से एक एच निकालेगा और इसका बी आर निकाल देगा। तो पहले स्टेप में प्रोडक्ट बनेगा C H double bond C H B R. और दूसरे स्टेप में फिर ये जब सोडामाइड डालोगे तो दो बार एलिमिनेशन होता है, एक बार यहाँ का प्रोटॉन यहाँ का ब्रोमीन, एक बार यहाँ का प्रोटॉन और यहाँ का ब्रोमीन। तो अल्टीमेटली आपको क्या मिलेगा, C H triple bond C H, ये एल्काइन बन जाता है। और जब एल्काइन को रेड हॉट कॉपर ट्यूब से पास करिएगा रेड हॉट कॉपर ट्यूब से जब एल्काइन को पास करते हैं तो जानते हो क्या होता है? एरोमेटाइजेशन होता है। यहाँ पे तीन मोल एल्काइन रिएक्शन करके टाइम ट्राइमराइज हो जाते हैं, साइक्लाइजेशन करते हैं और बेंजीन बना देते हैं। इसका मैकेनिज्म देखो ऐसे होता है बच्चों, ये ऐसे मैंने एच नहीं लिख रहा हूँ, एच समझ जाइएगा, सब जगह एच है ही। ये ऐसे ट्राइमराइज होता है, इसका एक बॉन्ड यहाँ चला जाता है, इसका एक बॉन्ड इसके बीच में और इसका एक बॉन्ड इसके बीच में। तो सब पे एक एक एच तो है ही, हमेशा रहेगा ही। बेंजीन पे भी वो एच क्या करता है, कांस्टेंट रहता है। तो ये ट्राइमराइज होगा और ऐसे बन जाता है रेड हॉट कॉपर ट्यूब में। तो हमारा जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनता, benzene. So this whole reaction हमने देखा कई सारे कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन है, एफ आर एस का मतलब फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन हुआ। फिर यहाँ पे वुर्ट्ज़ रिएक्शन हुआ, फिर यहाँ पे फर्दर एफ आर एस हुआ, फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन हुआ। देन यहाँ पे एलिमिनेशन हुआ, ई टू, ये एलिमिनेशन रिएक्शन कहलाएगा। देन फर्दर यहाँ पे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन हुआ है। ये सब आपका हाइड्रोकार्बन का पार्ट है। एंड देन उसके बाद देखो यहाँ पे दो बार एलिमिनेशन हुआ, पहले यहाँ पे एलिमिनेट, फिर यहाँ पे एलिमिनेट। अगर इस स्टेप को चाहते हो सर थोड़ा एलेबोरेट करके बताइए कैसे एलिमिनेट हुआ, तो देखो कैसे हुआ, मैं इसको थोड़ा एलेबोरेट कर दे रहा हूँ। यहाँ का बी आर मैंने ऐसे लिखा और यहाँ का जो सी एच टू था बच्चों उसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है, ये बी आर. तो एल्कोहलिक के एच क्या करता है, इसका जो ओ एच माइनस है वो जाएगा, इस एच को खींचेगा और यहाँ पे ला देगा डबल बॉन्ड और बी आर निकल के बाहर। तो हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा वो C H two double bond C H और एक यहाँ पे बी आर अभी बचा होगा। अब की बार आपने सोडामाइड लिया तो सोडामाइड सेम काम करता है, इसको एच को मान लें हम ऐसा ना लिख के ऐसे लिख दें तो सोडामाइड फिर से स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है, ये उससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस है। तो ये क्या करता है, इस एच को विड्रॉ कर लेगा और यहाँ पे एक और एच लाएगा, ट्रिपल बॉन्ड लाएगा और उस बी आर को कर देगा बाहर। तो अल्टीमेटली हमें बन जाएगा C H three triple bond C H. तो ये हमारा बनता है एल्काइन। तो ये पूरा मेथड आपने देखा कैसे कन्वर्ट होगा। सो आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। ऐसे ही सारे कन्वर्जन मैं डेली एक दूंगा, आप सभी लोग यूट्यूब पे बने रहिए। मैं क्वेश्चन सुबह पोस्ट कर दूंगा, आप सभी लोग इसको जाके सॉल्व करिएगा और आंसर निकालिएगा, जिसके सोल्यूशन मैं आपको लास्ट में दे दूंगा। So thank you so much. Channel को सभी लोग सब्सक्राइब कर लो और जुड़े रहो। आगे भी आपको मैं मस्त मस्त कन्वर्जन कराता रहूँगा, सभी चैप्टर के कन्वर्जन कराऊंगा। Thank you so much, tata, bye bye.